मेरा नाम आसिफ मोहम्मद है, आप लोग देख रहे हैं One Day Exams. आज की इस वीडियो में मैं जितनी भी upcoming judiciary vacancies हैं या APO या APP की वैकेंसीज़ हैं डिफरेंट स्टेट में, चाहे यूपी हो, दिल्ली हो, हरियाणा हो, एमपी हो, सारी मैं डिस्कस करूंगा एक ही वीडियो में, या हरियाणा हो आपकी, एक ही वीडियो में डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि अलग-अलग वीडियो बनाना अब इतना टाइम भी नहीं है, प्रिपरेशन मुझे भी करनी है। और दूसरी चीज़ तो कुछ दिनों से मेरी तबीयत भी सही नहीं चल रही थी, फीवर वीवर आ रखा था, अभी वीडियो आना थोड़े आ नहीं पा रही थी। तो आज सारी इस, इस वीडियो में मैं सारे डाउट क्लियर कर दूंगा कि आपको अपनी प्रिपरेशन को कैसे करना है और UP PCSJ की कब वैकेंसी आ सकती है, सब मैं डिस्कस करूंगा, एक एक करके उसको उठाएंगे। तो चैनल में लास्ट तक बने रहें, वीडियो में, वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जो है अगर वीडियो अच्छी लगे तो आपको सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ठीक है। तो बिना किसी देरी के बस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी वैकेंसी जो है इसमें वो है upcoming Haryana judiciary. तो अभी आपको पता है कि 10-12 दिन पहले एक न्यूज़ आई थी कि सुप्रीम कोर्ट ने मतलब डायरेक्शन दिया है कि कमीशन को डायरेक्शन दिया है कि आप जो है जल्दी से मंत्रिमंडल आपका डिसीजन ले ले कि एग्ज़ाम को कैसे कैसे कराना है, और जो एग्ज़ाम जो है वो आपकी हाई कोर्ट की निगरानी में आपका होना है इस बार, क्योंकि हर बार पिछली बार भी कुछ लीक पेपर लीक की आपको न्यूज़ मिली थी, तो इस बार तो मतलब ये है कि हाई कोर्ट की निगरानी में, और सिलेबस में जो है थोड़ा बहुत सा चेंजेस देखने को मिल सकता है, जैसे कि आपको इस बार हिंदी में भी पेपर मिलेगा आपको, पहले केवल इंग्लिश मीडियम वाले ही बैठते थे, अब हिंदी मीडियम वाले भी दे सकते हैं इस, इस एग्ज़ाम में। और दूसरी चीज़ जो है हरियाणा स्पेसिफिक ज़्यादा रहेगा इस बार जीके में, हरियाणा स्पेसिफिक। और तीसरी चीज़ जो आती है कि आपकी वैकेंसी कितनी आ सकती है, तो याद रखें हरियाणा की जो एक्सपेक्टेड वैकेंसी है वो है आपकी, आपकी, आपकी वैकेंसी है two forty one, two forty one, हाँ टू फोर्टी वन जो है वैकेंसी आपकी एक्सपेक्टेड है Haryanajudiciary में, ठीक है। तो Haryanajudiciary में आपकी टू फोर्टी वन वैकेंसी जो है वो एक्सपेक्टेड है। <clears throat> अब सबसे बड़ा जो है जो UP PCSJ की जो वैकेंसी, जिसका बच्चे काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे और मैंने एक वीडियो भी बनाई थी उसके कब आने के लिए, तो बहुत लोग पूछ रहे थे सर इस पर अभी क्या अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट क्या है। तो UP PCSJ का ये है मसला कि अभी तो इससे UP PCSJ से पहले आपकी UP APO की ही वैकेंसी लगी हुई है, ठीक है। UP APO का ये सीन हो गया है कि आपका जो आर ओ ए आर ओ का जो एग्ज़ाम है, आर ओ ए आर ओ का जो एग्ज़ाम है आपका, उसके जस्ट बाद हो सकता है अपनी ही नोटिफिकेशन UP APO की वैकेंसी आ जाए, क्योंकि कैडर रिव्यू का काम हो चुका है, सब कुछ कंप्लीट है, बस आपका सरकार से सीधे आयोग में आपका, आपका वो जाना है, आयोग में आपका अधियाचन जाना है आपका सिर्फ, ठीक है।
आपका सिर्फ अधियाचन जाना है, बाकी जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ हैं वो ऑलमोस्ट आपकी कंप्लीट हो ही चुकी हैं। और वैकेंसी कितनी आ रही है वो मैंने आपकी, आपको पिछली वीडियो में बताया था कि वैकेंसी मान के चलें तो आप 350 प्लस आएंगी इस बार, इससे कम नहीं होगा मामला, इस बार बिल्कुल सेट है। दूसरी चीज़, अब UP PCSJ की बात करूँ तो मैं आपको बता दूँ UP APO के जस्ट बाद ही, जैसे मतलब ए, मान के चलूँ तो मैं अगर दिसंबर दिसंबर तो नहीं, लेकिन जनवरी जैन वैन में, क्योंकि अगर नवंबर में अगर APO आती है तो 12 दिसंबर दिसंबर तक या मान लीजिए 15 दिसंबर तक तो फॉर्म फिलिंग चलेगी। फिर उसके बाद मैं मतलब टाइम तो देंगे, 2 महीने का टाइम तो एटलीस्ट देंगे ये लोग प्रीलिम्स में। तो मान के चले जनवरी, और ये वही मैं एक्सपेक्टेड जो एग्ज़ाम डेट उसकी UP APO की मान के चल रहा हूँ वो तो 15 फेब जो है वह मेरे मतलब दिमाग में है कि 15 फेब तक की एग्ज़ाम आपका प्रीलिम्स हो जाना चाहिए। और प्रीलिम्स 15 फेब के प्रीलिम्स के जस्ट बाद ही आपकी ये मान के चलें UP PCSJ का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल सकता है। और इसके क्योंकि दिसंबर एंड है, ये दिसंबर एंड होने वाला है आपका, तो आपका कैलेंडर तो ऑलरेडी आ ही जाएगा कि एग्ज़ाम कौन कौन से नेक्स्ट ईयर होने हैं। तो मान के चले कि R O A R O के बाद जो नोटिफिकेशन जो आपकी आनी है उसके बाद U P A P O, U P P C J, फिर U P P C S, P C S की जो आती है नोटि जो एग्ज़ाम होता है इनका जून में वो होगा। तो आपकी ये जो आपकी दो वैकेंसी जो हैं ये आगे पीछे हैं। अब इसमें पहले तो UP APO का ही मामला है, उसके बाद UP PCSJ, फिर जो आयोग का जो मेन एग्ज़ाम होता है UP पीसीएस का, पीसीएस सिविल सर्विसेज का, वो एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन आनी है जिसका एग्ज़ाम जून में होता है, ठीक है। तो ये सब आपका मैंने आपको बता दिया कैसे क्या करना है। अभी मैं इसको बाद में बताऊंगा और कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में, तो वीडियो में बने रहें लास्ट तक। अगला एग्ज़ाम जो है वो हमारा Delhi APP का है, ठीक है। Delhi APP का आपको पता होगा कि अभी सीबीआई एपी की वैकेंसी जो है, सीबीआई जो एपीपी की वैकेंसी जो है उसकी फॉर्म फिलिंग हो चुके हैं, ठीक है। पीपी का सिलेबस चेंज हुआ है, एपीपी के सिलेबस पे भी क्वेश्चन बताया गया कि आप लोग साइट पे विजिट करते रहें, उसका सिलेबस जो है वो अपडेट कर दिया जाएगा। अब उम्मीद लगाई ये जा रही है कि जब सीबीआई एपीपी आ चुकी है तो दिल्ली APP की वैकेंसी भी आने की उम्मीद है। और Delhi APP की वैकेंसी जो है आपको पता है कि अच्छी आती है, मतलब सीबीआई में तो क्या ही 4 5 10 15 25 ऐसे आती है, लेकिन हाँ Delhi APP में वैकेंसी जो है 50 प्लस आती है, ठीक है। बस उसमें वहाँ पर यही है कि 3 ईयर का जो वो लेते हैं ना, 3 इयर्स का एक्सपीरियंस वाला मामला फंसता है, बाकी सब मामला वैकेंसी अच्छी आती है। और एग्ज़ाम आपका तो एक ही होता है, सीबीआई और Delhi APP का एक, एक ही होता है, और उसकी उसी के मेरिट के हिसाब से दोनों को चयन कर देते हैं, ठीक है।
और C B I P P का भी आप, आपको मैं बता दूं लेटेस्ट जो आपका जो आपका बताया गया है कि जी कितने फॉर्म ऑफ फिलिंग हुई है, तो फॉर्म आपकी मान लो ग्यारह हज़ार जो है फॉर्म रजिस्ट्रेशन हुआ है, ठीक है। इलेवेंथ के जो है आपका फॉर्म रजिस्ट्रेशन हुआ है, ठीक है। तो मैं उम्मीद लगा के चल रहा हूँ कि इस, हो सकता है कि अभी इसका कुछ C B I A P P का जो एग्ज़ाम है वो डिले हो, और क्योंकि Delhi APP का भी वैकेंसी आने की उम्मीद है, तो देखते हैं कब तक आनी है। लेकिन अभी जो कब तक आनी है ये एग्जैक्ट तो कोई नहीं बता सकता कितनी आनी है। हाँ ये है कि दिसंबर लास्ट या जैन फर्स्ट में Delhi APP का मामला बन सकता है। आप सबसे लास्ट में बचते हैं जो हमारी लास्ट वैकेंसी जो बची है, लास्ट वैकेंसी जो हमारी बची हुई है MP Civil judge. तो MP Civil judge के बारे में आपको सबको पता होगा कि विवेक शर्मा करके जो केस अभी चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में वो डिसमिस कर दिया गया है। सत्तर साल और सत्तर परसेंटेज और सत्तर जो आपका परसेंटेज है वाला मामला और तीन साल प्रैक्टिस वाला मामला चल रहा था, हाई कोर्ट ने डिसमिस करके हाई कोर्ट में अप्रोच करने के लिए बोला है। तो अभी तो मतलब अभी हाई कोर्ट में जाएगा, वहाँ से क्या डिसाइड होना उसके बाद ही कुछ एक इसका एग्ज़ाम एग्ज़ाम का मामला हो पाएगा, ठीक है। तो अगर मैं बड़ी ऊंची मतलब मोटी मोटी बातें करूं तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आपके पास ये शुरू के जो तीन एग्ज़ाम हैं, सॉरी एक मिनट, ये आपके पास जो तीन एग्ज़ाम जो हैं आपके पास, ये तो मामला आपका मतलब आगे पीछे का ही है, जिसमें से Haryanajudiciary तो आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकती है और UP APO, UP PCSJ उसके बाद फिर Delhi APP और MP Civil judge का मामला ऊपर नीचे ही है। तो शुरू की तीन वैकेंसी जो हैं वो आपके हाथ में फॉर श्योर हैं, ठीक है। अब आपको डिसाइड करना है कि आपकी एग्ज़ाम प्रिपरेशन किस मोड में है, किस मोड में डालना है। क्योंकि मैं बता दूं कि जब आप प्री की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ लोग मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी लिख रहे हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। जब आप कुछ कहीं टहल वहल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो लोग आपको जो है अपने प्रीलिम्स के एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं, अपने जीके मजबूत कर रहे हैं, ठीक है। जहाँ पे यूपी में जहाँ पे खेल सबसे बड़ा होता है जीके में, ठीक है। लॉ जो है वो सबका अच्छा ही होता है और वो दो महीने में उतने में कवर कर ही लेते हैं, क्योंकि APO में भी इंडेक्स बेस क्वेश्चन आ रहा है, UP PCSJ में पिछली बार इंडेक्स बेस ही क्वेश्चन आया था, तो उतना वो कुछ है नहीं मामला उसका। मेन जो मामला है वो जीके का है, तो यही बताना था। तो आप लोग अपनी जीके मजबूत करते रहें। वीडियोज़ मैं बना ही रहा था इस पर, लेकिन कुछ दिनों से मेरी बन नहीं पाई वीडियोज़ है। मैं कोशिश करूँगा कि इसको जल्दी से जल्दी वीडियोज़ अपलोड कर दूँ और मैं ढेर सारी हिस्ट्री और मिसलिनियस जीएस की, जीके की, जो आपके ट्रेडिशनल क्वेश्चन आते हैं यूपीएपी में उस तरीके से, ठीक है। तो यही है। और बाकी आपको पता है कि इस चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है हर एग्ज़ाम के बारे में, और मटेरियल भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कराई जा रहा है। telegram group डाल दूँगा, लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ न्यूज़ मिलेगी तो आपको वहाँ अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। और एक प्लान हम लोग बना रहे हैं कि UP APO के लिए मेंस के टेस्ट सीरीज़ के लिए हम लोग सोच रहे हैं, तो बहुत ही नॉमिनल फ़ीस में, मतलब कुछ ऐसा नहीं कि वहाँ पे कुछ मॉनेटरी करने हम लोग बैठे हैं, बहुत सी नॉमिनल फ़ीस में छोटी सी टेस्ट सीरीज़ रखेंगे एक एक महीने की, उसी में सब ख़त्म कर देंगे आपको। और उससे आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा कि आपको एग्ज़ाम पैटर्न में कैसे बैठना है और कैसे एग्ज़ाम देना है। प्रीलिम्स के में हम लोग सोचे थे कि प्रीलिम्स में हो नहीं पाया क्योंकि बहुत टाइम कंज्यूमिंग है और वो उतना आज बन नहीं पा रहा है, क्योंकि जो साथ में जो लड़के हैं, जो टीम है हमारी, वो भी ऑलरेडी पी सी एस के अभी आर ओ की वैकेंसी आ रखी है तो उसमें लगे हुए हैं, तो वो उसमें इतना बन नहीं पा रहा है। हाँ, लेकिन जो आपकी मेंस की टेस्ट सीरीज जो है उस पर आपका काम हो सकता है कि जीके का पेपर आपको कैसे हैंडल करना है, लॉ का पेपर कैसे हैंडल करना है, बराबर वन बाई वन आपको आपको बता दिया जाएगा कैसे हैंडल करना है। तो अभी उस पर प्लान कर रहे हैं कर रहे हैं हम लोग। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि उसको स्टार्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है। बहुत ही नॉमिनल फ़ीस में, मतलब कोई फ़ीस नहीं, और किसी के पास फ़ीस अगर नहीं भी होगी तो उसको मैं फ्री में करवा दिया जाएगा करवा दिया जाएगा। कुछ ऐसा वो नहीं है कि पैसे ही पड़े। कोई अगर टेलीग्राम में डाल दूँगा, अगर कोई कहेगा कि मतलब सर पैसे की मतलब वो है, तो मैं फ्री में उसको टेस्ट सीरीज अवेलेबल करा दूँ, कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन बस अभी प्लान बना रहा हूँ कि उसका कैसे क्या करें, क्योंकि अपनी भी प्रिपरेशन मुझे करनी है और आप लोगों को भी देखना है, तो देखते हैं कैसे क्या करना है, ठीक है। लेकिन आप लोग सजेशन ज़रूर दें कमेंट बॉक्स में, और प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you so much.